भारत में आज आम बजट पेश हुआ है, हमादे साथ में इब्रेल मंत्री अश्वणी पैशनव जी इस बजट पर भाग करने के लिए। सबसे पहले बजट से शुरू करूँगी और मैं एक महिला हूँ, दो बच्चों की माँ हूँ, नौक्री शुदा हूँ। मुझे इस बजट से क्या मुना, अगर आपको संधाना पढ़ें, तो क्या मुझें गया। बहुत ही आपने अच्छा प्रश्न ओपनिंग प्रश्ने किया। इस बजट को आप इस तरह से देखे, किसी भी एकॉनमी में employment generate कैसे होता है। एक middle class family के लिए सबसे महत्वपून क्या है employment, employment generate कैसे होता है? Employment generate होता है जब investment आता है, investment याने नई factories खुलें, नई projects बने, नई businesses खुलें, नई shops खुलें, इस से employment generate होता है, employment generate करने के लिए और effective capital investment करीब साड़े 10 लाग करोर, it's historically high number जिससे की complete economy में एक positive cycle चालू होगी, government के investment के साथ, public investment के साथ, साथ ही साथ private investment चालू होता है, उसके लिए PLI schemes की अलरडी 2 साल से चल रही है और उसको और एक नए level पे लेके जा रहे हैं, तो आज आप देखिए, इसका मैं एक example अगर आपको दूँ, mobile electronics manufacturing, electronics manufacturing में आज करीब करीब 22 लाख का employment है, तो जो हमारी बहुत बड़ी संख्या है देश में, वो संख्या में middle class में, सबसे important जो मुद्धा होता है वो है employment का, तो ये budget employment को generate करने वाला budget है, हिंदुस्तान की economy में empirically देखे, एक करोड की investment से करीब करीब 4 लाख jobs create होते हैं, आपने बहुत अच्छी बात दुगाई, एक चीज जो सबसे साथ आप इस budget को focus मानता है वो employment generation पे, उसी से जोड़ा दूसरा सवाल आपा है, अपरेन मत्राले से जुने हुए और रिसेंट्ली आरगी, आरगी IMT PC exams में बहुत साथी problems आई थी, जिस पर आपने प्रेस कॉंफरेंस भी की, हमने प्रेस कॉंफरेंस होनी, उसके बाद BBC की team आपके जो version था उसको लेकर ग्रांट पर गई और छात्रों से बात, चात्रों ने आउटराइटली रिजट कर गिया कि उन्हें को भी किसी भी तरह की committee से बात नहीं करनी, उन्हें सीधें से वीजगुना साथा चाहिए, एक तो यह अभी भी लिमांड है, और दूसरी, वह कहरें कि 4th grade की job है, मतब लेबल 1, ग्रूप C के exams की जो बात करें, जिसो ग्रूप D भी एक तरह से कहा जाता है, उसमें बुरे हमारे job, IES, BCS, UPSC की तरह नहीं है, बहुत normal सा job है, उसके लिए 2 levels Q, तो सबसे पदे आप से जाना चाहूँगी, जिस कमिटी को चात्रे खारिज कर चुके हैं, वैसी कमिटी बना के आप क्या खासे करें? किसे कर खारिज किया? एक लाग से अधिक चात्रों ने अपने रिप्रेजेंटेशन दी हैं, एक लाग से अधिक चात्रों ने अपने रिप्रेजेंटेशन दी हैं इसी कमिटी को, लेकि वो कमिटी नहीं चाहते हैं कि दसगुना रिप्रेजेंटेशन नहीं लिखा होगा है, आप यह देखो, दे हर डिशियन के पीछे बहुत सारे लोगों का भविश्य जुड़ा हुआ है तो हमें सोच समझ के सम्मेदन शीलता के साथ डिशियन लेने पढ़ेंगे तो कमीटी सीनियर ओफिसर्स की है जिनको बहुत वर्शों का एक्सपिरियंस है उन्हों ने अल्रेडी जो आय रेप्रेज करेंटेशन उसको अल्रेडी उसकी जाज करना भी चालू कर दिया है वेट नहीं किया है कि तीन सब्सक्राइब एक लाग का रेप्रेजेंटेशन है तो देखो साथ लाग अगर बच्चे कॉलिफाय हो रहे हैं उसमें एक लाग बच्चों नाग बच्चों अगर जाज करेंटेशन की वेकंसी के एकंस्ट कितने कॉलिफाय होते है तो करीब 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 3.8 यूनिक नमबर है बाकी जो 3.2 यह यह रहीं तर्ड जो हो सकते थे कॉलिफाय उसका वन थर्ड लोगों ने रिप्रेजेशन दिया आप कैसे कैसा तो कारीज किया तो क्युकि हम न आप मिलो जिस तरह से आउट्रीच हो रहा है और अपने पॉइंट के हैं क्योंकि हम खुले मंद से अच्छी नियत से क्लियर हाट से सुन रहे उनकी बात और सुन के उसको सॉल करेंगे ना ठीक आप कहना है कि कुछ चात्र चारिज करने को बात करें और कुछ चात्रों आप को रेप्रेजेंटेशन दिलिया एक दूसी बात वो यह भी कह रहे है कि ग्रूप टीज जैसे लेगल जो तो बहुत देखो उसमें क्या आप्शन नहीं का सब की एक बार में हो सकते हैं बिल्कुल हो सकता है देखो बहुत सारी जगे मैंने पढ़ा भी कि हम अगर इतना बड पर बहुत जरूरी है इतनी ट्रांसपरेंसी है कि एक्जाम की अंसर शीट पी लोगों को दिखाई जाती है ताकि वो अपने अबजेक्शन पी इस पर रेज कर सके इसलिए सोचा गया था कि एक जो गूप डी का लेवल बन का एक्जाम है उसको दो स्टेज में किया जाए ल अगर कमेटी इस निश्काश को काँछती है कि एक लेवल में एक ही बार में एकजाम हो गूप डी वाला तो क्या हो उचाइट कर सकते है कि जब मर्डरी जी बोल ते एक पोस्ट है तो एक वेकंसी ऐसी कलती एक बार और उस पर एक करोल या एक करोड और जाता लोग विफलता नहीं कि इतने जादा बेरोस्कारी इस पर आप से जबाब जाए जाती है कि इतनी एक सेफ और इतनी अच्छी नोकरी मानी जाती है कि डेफिनिटली इसमें ज्यादा संख्या आएगी ही आएगी बहुत सारे ऐसे चात्रे में जिनको प्राइट सेक्टर में नौकरी प्राइबल है लेकिन वो रेल्वे की लेना चाहते है क्योंकि रेल्वे एक स्टेबल ऑगनाजेशन है यह डेफिनिटली यह देखोगे कि छोटी से छोटी कोई भी अगर पोस्टिंग निखलेगी तो उसमें हमेशा ज्यादा संख्या आएगी ही आएगी आएगी आज की ब संख्या में प्राइबल आप है तब यह इसा संख्या आती तो जिसमें बहुत सारे नौजवान योगदान देना चाहते हैं तो जितनी भी आप जब भी वेकेंसी आएगी ज्यादा संख्या आएगी है अब आकरी के दो सवाल मेरे बचते हैं सर एक तो फिल्खाल किनी वेकेंसी है आपकी डेलिज में और जब इन जाल पर इस तरह की वेकेंसी निकली कि क्या एक्यूमेलेशन नहीं होगा सोरा के बाद उननेस में निकली निकली उननेस आली अभी तक नहीं होगी तो पिर अगल देखो बहुत सारे फेक्टर इन फेक्टर पे असोशियेशन का फेडरेशन का उनका व्यू भी लेना होता है आज हम बजट की बात कर रहे हैं आप कहां चले गए ठीक है मैं बजट पर बापस आती हूँ कि इस बाजट में जो हाइलाइट समने देखे उसमें सबसे जादर कि इन सारे पाप शार सो बन निमारत एक्स्प्रेस ट्रेंगें चलाइगें इन ट्रेनों के बारे में कहा जाता है कि फ्लाइट पे जो पैसंजर जा रहे थे छोटी शोटी दूरी वाले उनको आप एट्राक्ट करने के लिए रेल्वे पे लाने के लिए आप लोग उने इस सारे आड करोड़ ट्रिप्स हैं रेल्वे के पैसेंजर्स की साल में साढगे आट करोड़ उन्से, रिजुज नमब्र कोई तना तनी नहीं है, दोनों के दोनों के दोनों क् Oleks और PM साब का विजन भी है कि सारे की सारे इंफरस्रेक्चर को हम इंटिग्रेट करें PM गतिशक्ती फ्रेमवर्क में रेलवे के लिए इसमें सबसे महत्वपून यह है कि हम पहला तो पैसेंजर एक्सपिरियंस को चेंज करेंगे पिशले सालों में आपने साथ वर्षम में आपने देखा होगा स्टेशन क्लीन है कहीं पर भी जाओ फैसिलिटी बेटर है ट्रेंस टाइन पे चलती है नई तरह की ट्रेंस आई नई टेक्नोलोजी की उसका वर्षन वन आया वर्षन टू चल रहा है भी मैनुफेक्श्रिंग फिर वर्षन थ्री होगा नई जनरेशन के आएगी ट्रेंस सेफटी स्टेशन इन तीनों से पैसेंजर्स का एक्सपिरियंस चेंज होता है तो वो सारा फोकस है पहला है चार सो नंबर बहुत जादा होते हैं तीन साल के लिए तो क्या ही इवेंच्वेली हम श्यतांती जर्शानी इसको फेज आउट करेंगे किराया जादा हो रहा है तो मेरी पॉकेट पैसर नहीं पड़ रहा है इस पर आप से जादा पूट पर स्टाम आप यह देखिए वंदे की उक्पेंसी कितनी है वंदे दो वंदे चल रही है करीब-करीब 80-90 परसंट उसकी उक्पेंसी है ऐसा नहीं है कि बहुत कोई हम पैसेंजर फेर में अल्रेडी 50% सब्सीडी देते हैं अल्रेडी जितना रेल्वे का खर्चा आता है उसका करीब-करीब आदा हम रिकवर कर रहे है तो वो जो सोशल अब्लिकेशन है तो सोशल अब्लिकेशन को तो भी है अल्रेडी फुल्फि एक दूसरे आपका मंत्राला है इससे जुड़ावासाबार कुछना चाहूंगी के बारे में कहा दिया कि अप्शन स्पेक्ट्रम केस का लिए तो 4G तो 3G की तरह नहीं 2G की तरह चलता है तो 5G आएगा तो कैसे चलेगा है यह आप यह गलत कह रहे है बिलकुल आज भारत मे डेटा कंजम्शन दुनिया के लार्जेस्ट पर कैपिटा डेटा कंजम्शन के बराबर है कैसे संभब आप कहते हो कि 5G, 2G तो चलता के सब में मोबाइल नेट्वर्क्स की बात करें हूँ आप देखे मोबाइल नेट्वर्क्स में इन्वेस्टमेंट की जरूर्त है डेफि चलुए थे उन लगेसी इस्चू के कारण टेलेकॉम सेक्टर में बहुत लंबे टाइम तक इन्वेस्टमेंट नहीं हुआ उन सब को एके करके रिजॉल्व किया जा रहा है, सेप्टमबर में इतने बड़े रिफॉर्म्स हुए उस रिफॉर्म्स के कारण आज तेलेकॉम स को सॉल्व करने की जिम्मेदारी तो हम लोगों किया ना, आपको लग रहा है आने वाले दिनों में सब नेट्वर्क उस में इच्छा मिलेगा, डेफिनेटली, बहुत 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 शुक्रिया, बीवीजी से बाते हैं, थाक्यू, बात बहुत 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 बहु बहुत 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 बहु